प्रमोशन में आरक्षण न मिलने के विरोध में दलित कर्मचारियों ने खट्टर सरकार के साथ आर पार की लड़ाई लड़ने का ऐलान कर दिया है। Confederation of S C S T BC organisation के अध्यक्ष करमवीर ने आरोप लगाया कि अदालत के आदेश के बाद भी हरियाणा सरकार दलित कर्मचारियों को प्रमोशन में आरक्षण नहीं दे रही। हरियाणा के मुख्य सचिव कार्यालय पर सवाल उठाते हुए आरोप लगाया गया है कि दलित कर्मचारियों को प्रमोशन में आरक्षण देने के अदालत के फैसले को कुछ अधिकारी लागू नहीं कर रहे। इस बारे में खास बातचीत की हमारे संवाददाता अनिल कुमार ने confederation of S C S T BC organisation के अध्यक्ष करमवीर से।
प्रमोशन में आरक्षण न मिलने के विरोध में दलित कर्मचारियों ने आर पार की लड़ाई लड़ने का ऐलान कर दिया है। इस समय मेरे साथ हैं confederation of S C S T B C organisation के अध्यक्ष करमवीर। इनसे जानते हैं कि वो ऐसा ऐलान क्यों कर रहे हैं। जी
सरकारी नौकरियों में जो है ना दलितों को जो है ना संवैधानिक अधिकार है कि उनको सीधी भर्ती और पदोन्नति में आरक्षण मिले, और ये मामला जो है ना सीधी भर्ती और पदोन्नति में आरक्षण का मामला पहले से ही हरियाणा में लागू था और कुछ साल पहले कोर्ट के माध्यम से जो है ना इसको विड्रा कर लिया था। जब पार्लियामेंट ने जो है ना एटी फिफ्थ अमेंडमेंट पारित किया, इसी सरकार ने किया दो हज़ार दो हज़ार में, और 2000 के बाद जो है ना एम नागराज नाम के केस में कुछ क्यूरी लगी थी कि भी जो है ना इनको आरक्षण देने से पहले तीन बातों, बातों का ध्यान देना होगा, और वो सभी बातें सुप्रीम कोर्ट ने और हाई कोर्ट ने अब ये क्लियर कर दिया है कि जो है ना पदोन्नति में आरक्षण इनका संवैधानिक राइट है। मैं आपके टीवी के माध्यम से बताना चाहता हूँ कि भारत के जो है ना संविधान के अनुसार पार्लियामेंट ने 2000 में एटी फिफ्थ अमेंडमेंट पारित किया और उसमें यह क्लियर कहा कि शेड्यूल कास्ट को पदोन्नति में आरक्षण का लाभ बनता है और पदोन्नति के साथ साथ जो है ना उनकी जो भागीदारी है वो पूरी की जाए, और जब तक पदोन्नति में आरक्षण नहीं दिया जाता तब तक जो है ना उनकी भागीदारी पूरी नहीं होती। लेकिन हमने जो है ना बहुत संघर्ष किया, पिछली सरकारों ने कभी लागू किया, कभी विड्रा कर लिया। अभी जो है ना काफ़ी दिनों से हम संघर्ष हैं, हमारी पदोन्नति रोक दी गई, सामान्य वर्ग के लोगों की पदोन्नति करते रहे। इससे बहुत बड़ा भारी नुकसान जो है ना दलितों को हो रहा है। तो पिछले दिनों माननीय हाई कोर्ट ने जो सुप्रीम कोर्ट के निर्णय के अनुसार जो है ना केस के आधार पर जो है ना हाई कोर्ट ने भी ये कह दिया कि पदोन्नति में आरक्षण देने में कोई हिचक नहीं है। हमने माननीय मुख्यमंत्री के माध्यम से, माननीय मुख्य सचिव महोदय के माध्यम से, अन्य मंत्रियों के माध्यम से सभी को हमने अपना मांग पत्र दे दिया। लेकिन मैं ये कहना चाहता हूँ कि पदोन्नति में मामला क्लियर होने के बावजूद भी हमारी पदोन्नति नहीं की जा रही, दूसरे लोगों की पदोन्नति कर, कर रहे हैं। इस मामले में हमें जो है ना दलितों के कर्मचारियों में काफ़ी रोष है।
करमवीर जी, ये रुकावट कहाँ आ रही है?
नहीं, ये साफ तौर पर है, मैंने बार बार कहा है जो ना चाहे वो इसी मामले में एम नागराज के केस में कमेटियां गठित की थी, पी, पी रामचंद्र राव की, अनिल कुमार जी की कमेटी, तो उसमें क्लियर कहा था कि कुछ अधिकारी जो सचिवालय में बैठे हैं वो हमारी सही बातों को उजागर करते ही नहीं, और वो अधिकारी इतने एंटी रिजर्वेशन के बैठे हैं कि वो जो फाइल जब हमारी आती है, हमारा जो निर्णय पक्ष में आता है वो लागू नहीं करते, हमारा विरोधी निर्णय बगैर सरकार के मांगे पुटअप कर देते हैं। अब जय जर्नैल सिंह वर्सेस जो ना गवर्नमेंट ऑफ इंडिया और बी के पवित्रा, कितने महीने हो गए, साल भर हो गया उस केस को डिसीजन आए, सुप्रीम कोर्ट के निर्णय है, ये फाइल के ऊपर पुटअप नहीं करते। और अभी जो हमारा Dinesh versus state of Haryana का केस था, अब उसमें हम कितने दिन हो गए क्लियर, हालांकि एक रात का काम था कि उसको लागू करे। मैं आपके टीवी के माध्यम से माननीय मुख्यमंत्री से अनुरोध करता हूं कि माननीय मुख्यमंत्री जी, आपने ये आश्वासन दिया था पानीपत में, करनाल में, यमुनानगर में, कुरुक्षेत्र में कि मैं आपको जो आपकी हिस्सेदारी वो दूंगा, अब आपके पाले में गेंद है और आप उसको लागू करें।
करमवीर जी, वो अधिकारी कौन-कौन है जो सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट और संसद के फैसले को लागू नहीं कर रहे?
नहीं, वही यही चीफ सेक्रेटरी कार्यालय में कार्यालय में बैठे हैं जिनका ड्यूटी बनती है कि वो मैं जो है ना वो उसको लागू करे। मैं तो कहता हूँ कि जिन सीटों पर जो, जो भी अधिकारी बैठता है वो सबके लिए समान हो, दो, दो पक्षीय ना हो। वहाँ ब्रांच में जो लोग बैठे वो एंटी बैठे हैं, जो उससे संबंधित अधिकारी हैं वो जो ना हमारी फाइल को ठीक ढंग से डील नहीं करते, वो बाइस्ड होकर डील करते हैं। और सुप्रीम कोर्ट के जो ना निर्णय और हाई कोर्ट के डीबी के फैसले दो दो तेरह को जो डिसीजन आया, जो है ना क्लियर था कि इनका बैकलॉग और पदोन्नति में आरक्षण दिया जाए, रोस्टर के अनुसार जो न दिया जाए। मैं और ये क्लियर बताना चाहता हूं कि जब से रिक्रूटमेंट आती है तभी से हमारे साथ धोखा होता है, हमें उस रोस्टर के अनुसार लगाया ही नहीं जाता ताकि हम जो है ना अपनी हिस्सेदारी पूरी ना कर पाए। जब तक रोस्टर लागू नहीं होगा हमारी हिस्सेदारी पूरी नहीं हो सकती।
करमवीर जी, अगर प्रमोशन में आरक्षण नहीं दिया जाता दलित कर्मचारियों को तो आपका अगला कदम क्या होगा?
नहीं, हमने हर जिला स्तर पर अपनी मीटिंग आयोजन कर दी है। दो तारीख को पानीपत में, छह तारीख को हिसार में, सारे जिलों में जाएंगे, गांव में जाएंगे और लोगों को हमने पहले एक मीटिंग करनाल में हम जो काफ़ी बड़ी मीटिंग जो है ना पिछले इक्कीस तारीख को कर चुके हैं, जिसमें निर्णय ले चुके हैं। सभी सामाजिक, धार्मिक और जो है ना कर्मचारी संगठन है उन्होंने मिलकर आह्वान किया है कि इस मुद्दे पर पूरा हरियाणा का दलित और पिछड़ा एक साथ है और जो है ना वो इसमें भाग लेंगे और हम किसी रूप में भी जो है ना अपने अधिकार लेकर ही दम लेंगे। तब तक हमारे अधिकार, संवैधानिक अधिकार हमें नहीं मिलते, तब तक हम जो है ना चैन से नहीं बैठेंगे।
करमवीर जी, जिस तरह भी आपने कहा है कि कोर्ट ने भी आपके हक में फैसला दे दिया है, तो क्या अदालत का दरवाजा भी खटखटाओगे?
नहीं, कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट बनती है और कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट में हम जाएंगे।
ये थे मेरे साथ confederation of S C S T B C organisation के अध्यक्ष करमवीर। इन्होंने कहा है कि हरियाणा सरकार के कुछ अधिकारी दलित कर्मचारियों को प्रमोशन में आरक्षण नहीं दे रहे। इसके साथ साथ इन्होंने मुख्य सचिव कार्यालय पर भी सवाल उठाए हैं। अनिल कुमार, Total News.